नमस्कार बच्चों, आज हम कक्षा छः पाठ तीन कर रहे हैं। पाठ का शीर्षक है हमारा भोजन। भोजन की आवश्यकता। जैसा कि आप सब जानते हैं, हम सभी लोग भोजन करते हैं और जो भी जीवित है उस हर किसी प्राणी को भोजन की आवश्यकता होती है अपने जीवन को जीने के लिए। तो भोजन की आवश्यकता हमारा जो शरीर है वो जन्म से लेके बेटे और कुछ वर्षों तक लगातार बढ़ता रहता है और भिन्न भिन्न अंगों को बढ़ाने और उनकी वृद्धि के लिए और अपने शरीर को स्वस्थ बनाने के लिए जिन जिन तत्वों की आवश्यकता होती है, उनकी प्राप्ति हमें भोजन से ही मिलती है। भोजन के क्या क्या कार्य हैं? भोजन शरीर में ईंधन की तरह जलकर ताप उत्पन्न करता है। जब हम भोजन खाते हैं तो ये पेट में जाके एक मेटाबॉलिज्म क्रिया होती है क्रिया होती है जिसमें कि लगातार भोजन पचता रहता है और शरीर में गर्मी निकल, शरीर के अंदर गर्मी से उस भोजन को पकाया जाता है और वो गर्मी हमारे शरीर को शक्ति प्रदान करती है। हम सांस लेते हैं, चलते हैं, जो भी काम करते हैं, इन सब के लिए जो शक्ति है वो भोजन से ही मिलती है। शरीर की वृद्धि के लिए भी भोजन आवश्यक तत्व है। नए तंतुओं के और जो टूटी फूटी तंतुओं की मरम्मत है, उसका करने का कार्य भी भोजन द्वारा ही होता है। यही नहीं, विभिन्न रोगों से लड़ने की ताकत भी भोजन द्वारा ही मिलती है। इस प्रकार कार्य करने की शक्ति, शरीर की वृद्धि और रक्षा और शारीरिक क्रियाओं के संचालन के लिए भोजन बहुत ज़रूरी है। जो भोजन हम खाएँ वह ऐसा होना चाहिए जिससे शरीर को पोषक तत्व की प्राप्ति हो और हमें कार्य करने की शक्ति बनी रहे और हम निरोगी रहें। इसके बाद है भोजन के तत्व। उपरोक्त कार्यों की पूर्ति के लिए, यानी कि जो भी हम दिन भर कार्य करते हैं, उनकी पूर्ति के लिए हमें भिन्न भिन्न प्रकार के भोज्य पदार्थों को अपने प्रतिदिन के भोजन में सम्मिलित करना चाहिए। कोई एक भोज्य पदार्थ शरीर के सभी कार्य नहीं कर सकता। उसके लिए हमें अलग अलग भोज्य पदार्थ खाने होंगे। जैसे दूध और दूध से बने पदार्थ खाते हैं तो उससे हमारे नए तंतुओं का निर्माण होता है और हमारे शरीर में जो हमारी हड्डियाँ हैं, दांत हैं या और भी दूध को एक संपूर्ण आहार माना गया है तो शरीर की पूरी वृद्धि दूध से होती है। दूध तो लेना बहुत ही ज़रूरी है। इस प्रकार से जब दूध और दूध से बने पदार्थ हम खाते हैं तो हमारे शरीर में नए तंतुओं का निर्माण होता है और शरीर की वृद्धि होती है। अनाज, आलू, शकरकंदी, वसा आदि खाने से भी कार्य करने की शक्ति शक्ति मिलती है। दांतों और हड्डियों को को मजबूत बनाने के लिए और शरीर के विभिन्न रोगों से बचाने के लिए हमें फल और सब्जियों की भी आवश्यकता होती है। इस प्रकार हम देखते हैं कि हमें शरीर के निर्माण में और कार्य करने की क्षमता को बनाए रखने के लिए भिन्न भिन्न भोज्य पदार्थों को अपने भोजन में शामिल करना चाहिए और उन भोज्य पदार्थों को सही मात्रा में लेने से ही हमें उन तत्वों की प्राप्ति होती है, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अब भोजन में कौन कौन से तत्व पाए जाते हैं? पहला तत्व है प्रोटीन। कौन सा तत्व है पहला? प्रोटीन। दूसरा वसा, तीसरा कार्बोज, श्वेतसार और शक्कर देने वाले पदार्थ। चौथा है vitamin vitamin A B E D K खनिज लवण जिसमें कैल्शियम है, लोहा है और नमक है। और लास्ट है जल। अब इन जो तत्व दिए गए हैं, इन तत्वों की प्राप्ति हमें किन किन साधनों से होती है और उनको खाने से हमारे शरीर को क्या फ़ायदा होता है, और अगर हम उसको भरपूर मात्रा में या पूरी मात्रा में ना खाएँ तो उसकी कमी से हमें क्या नुकसान होता है, बेटा ये हम पढ़ेंगे। पहले पढ़ रहे हैं प्रोटीन। प्रोटीन हमें किस किस से मिलता है? दूध, दूध से बने पदार्थ, दाल, सोयाबीन, मछली, मांस और अंडे। और प्रोटीन का कार्य क्या है? प्रोटीन का कार्य है शरीर के तंतुओं को बनाना, बढ़ाना और उनकी मरम्मत करना। और अगर हम प्रोटीन को पूरी मात्रा में या जितनी हमें ज़रूरत है उतनी हम नहीं लेते तो उस प्रोटीन की कमी से हमारे शरीर में क्या हो जाता है? विकास रुक जाता है और शरीर अस्वस्थ हो जाता है, यानी कि शरीर बीमार हो जाता है। नेक्स्ट है वसा। वसा किससे मिलती है? मक्खन, सूखे मेवे, तेल और घी। और इनका काम क्या है? गर्मी और शक्ति प्रदान करना। और अगर हम वसा की पूर्ण मात्रा नहीं लेते आहार में तो हमारा शरीर जो है शुष्क हो जाएगा, ड्राई हो जाएगा। नेक्स्ट है कार्बोज। कार्बोज किस किस में पाया जाता है? अनाज, दाल, गन्ना, चीनी, चकुंदर, आलू। और अगर हम कार्बोज इन इन <clears throat> साधनों से मिलता है बेटे, और जब हम इन भरपूर या पूरी मात्रा में कार्बोज लेते हैं तो कार्बोज का वैसे कार्य क्या है, पहले हम कार्य पढ़ लेते हैं। कार्बोज का कार्य है गर्मी और शक्ति प्रदान करना। अगर हम पूरी मात्रा में कार्बोज नहीं लेंगे तो शरीर में थकावट रहेगी और शरीर दुर्बल हो जाएगा। अब नेक्स्ट पढ़ते हैं। नेक्स्ट है विटामिन।
विटामिन विटामिन ए जो है किस किस से मिलता है? दूध, दही, अनाज सॉरी, दूध, दही, अंडा, हरी सब्जियां, गाजर, पपीता और आम। बेटा विटामिन ए का सबसे अच्छा स्रोत गाजर है, हरी सब्जियां। आजकल तो गाजर ठंडियों में गाजर बहुत मिल रही है, हरी सब्जियां बहुत मिल रही है, तो इसका इसका इसकी भरपूर मात्रा प्रयोग करें। हरी सब्जियां खाएं, गाजर खाएं, गर्मियों में आम खाएं और दूध दही में हर चीज़ पूरे पोषक तत्व होते हैं, तो दूध दही ज़रूर से ज़रूर लें। विटामिन ए का साधन है दूध, दही, अंडा, हरी सब्जियां, गाजर, पपीता, आम। और इसका कार्य क्या है विटामिन ए का? आँखों में प्रकाश प्राप्त करने में सहायता देना, शरीर की वृद्धि में सहायक होना और त्वचा को स्वस्थ रखना। अगर हम विटामिन ए पूरी मात्रा में नहीं लेते तो हमें क्या आ, कमी, इसकी कमी से क्या हानि होगी? सूखी आंखें हो जाएंगी, रतौंधी हो जाएगी, रात को साफ ना दिखाई देने का, आँख पर सफ़ेद मटमैले धब्बे, अंधापन हो सकता है, शुष्क त्वचा हो जाती है, आँख, नाक, गले के रोग हो जाते हैं। अब नेक्स्ट है विटामिन बी। विटामिन बी किस किस साधन से मिलता है? अनाज, अंकुरित दालें, चना, दूध, पनीर, अंडा, सूखे मेवे, मूंगफली और हरी सब्जियां। और विटामिन बी का कार्य क्या है? पाचन शक्ति में वृद्धि करना और हृदय संबंधी रोगों से रक्षा करना। अगर विटामिन बी हमारी भोजन में कम मात्रा में हम लेंगे तो उसकी कमी से क्या हो जाता है? उसकी कमी से भूख कम लगना, बेरी बेरी नामक रोग, फटे होठ, होठों के कोने फट जाते हैं और जीभ फट जाती है। अब अगला पोषक तत्व है विटामिन सी। विटामिन सी किस किस से मिलता है? टमाटर, आंवला, अंकुरित अनाज और दालें। और विटामिन सी का कार्य क्या है? मसूड़ों को स्वस्थ रखना, दांतों का विकास करना। और विटामिन सी की कमी से स्कर्वी नामक रोग हो जाता है और मसूड़ों से खून बहना शुरू हो जाता है, घाव देर से भरते हैं। और विटामिन सी हमें सब विटामिन सी का ऐसा स्रोत जो कि ना खट्टा हो, खट्टा भी नहीं होता और सबसे ज़्यादा जिसके अंदर विटामिन सी होता है बेटा, वो है अमरूद। अमरूद में विटामिन सी सबसे ज़्यादा पाया जाता है। वैसे तो अमरूद के इसके विटामिन सी के साधनों में आंवला भी है, संतरा भी है, यानी कि सिट्रस फ्रूट्स हैं।
और इनका कार्य है कि घाव को भरने में विटामिन सी घाव भरने में सबसे ज़्यादा सहायक है। अगर इसकी कमी हो जाती है तो घाव देर से भरते हैं। नेक्स्ट पोषक तत्व है विटामिन डी, जो कि हमें सबसे ज़्यादा सूर्य की किरणों से मिलता है। मछली का तेल, दूध, अंडे का पीला भाग, जिगर इसके साधन हैं। और विटामिन सी का कार्य है दांतों और हड्डियों को मजबूत करना। चूना व फास्फोरस को शरीर में शोषण करने में सहायक सहायक कर, सहायक होता है। यानी कि विटामिन डी फास्फोरस और कैल्शियम के अवशोषण में सहायक होता है। विटामिन डी की कमी से बच्चों में रिकेट्स नाम का रोग हो जाता है, स्त्रियों को मृदुलास्थि नाम का रोग हो जाता है। अगला पोषक तत्व है खनिज लवण, कैल्शियम या चूना। ये किससे मिलता है? दूध, दही, हरी सब्जियां, मछली और सेब में। इसकी जो कार्य हैं कैल्शियम के, वो है कि दांतों और हड्डियों को मजबूत बनाना, रक्त में जमने की शक्ति पैदा करना। और कैल्शियम की कमी से दांतों और हड्डियों कमज़ोर हो जाती हैं और घाव से जो खून है वो अधिक देर तक बहता है। नेक्स्ट है लोहा। लोहा भी एक खनिज लवण है। लोहे का, लोहे के स्रोत या साधन क्या हैं? प्याज, पालक, जिगर, गुड़, खजूर, केला। लोहे का कार्य है रक्त के लाल कोशों का निर्माण करना और ऑक्सीजन पहुंचाना। और लोहे की कमी से रक्तहीनता का रोग हो जाता है, जिसको अनीमिया बोलते हैं, खून की कमी। खून की कमी होना ये भी लोहे की कमी से होता है। अगला पोषक तत्व जो हमारे भोजन में पाया जाता है बेटे, वो है जल। जल के साधन क्या क्या हैं? शिकंजी, दूध, चाय, लस्सी तथा अन्य पेय पदार्थ, जो भी पीने वाले पदार्थ हैं वो वो सब जल के साधन हैं। अब जल का कार्य है रक्त संचालन में सहायता देना, शरीर की गंदगी को, पसीने को मलमूत्र आदि के रूप में बाहर निकालना। शरीर की गंदगी को पसीने और मलमूत्र के रूप में बाहर निकालता है। और जल की कमी से रक्त संचालन ठीक प्रकार से नहीं होता, यानी कि ब्लड सर्कुलेशन सही से नहीं हो पाता। और जो लोग कम जल पीते हैं या भोजन में जल कम लेते हैं, उन्हें कब्ज़ की शिकायत हो जाती है और शरीर का तापमान बढ़ जाता है, शरीर का तापक्रम भी बढ़ जाता है। अगला हम पढ़ रहे हैं भोजन के मुख्य गुट। भोजन के मुख्य गुट। अपनी सुविधा के लिए यदि हम सभी भोज्य पदार्थों को चार गुटों में बांट लेते हैं तो अपने दिन भर सभी गुटों में से भोज्य पदार्थों में लें तो हम अपने शरीर को स्वस्थ रखने के कार्य में काफ़ी सीमा तक सफल हो जाते हैं। भोजन के चार गुट इस प्रकार से हैं। गुट का नाम है दूध और दूध से बनी चीज़ें, दूसरी है मांस, मछली, अंडा और दालें, तीसरा गुट है फल और सब्जियां, चौथा गुट है अनाज। तो दूध और दूध से बनी चीज़ें हमें किस किस मुख्य तत्व से प्राप्त होती हैं प्रोटीन, लवण और विटामिन। और इनका कार्य क्या है? शरीर की वृद्धि करना और टूटे फूटे तंतुओं की मरम्मत करना। दूसरा गुट, मांस, मछली, अंडा और दालें। इनका मुख्य तत्व है प्रोटीन, लवण और विटामिन। और इनका कार्य है शरीर की वृद्धि करना, टूटे फूटे तंतुओं की मरम्मत करना और शरीर को बीमारियों से बचाना और स्वस्थ रखना। चौथा गुट है बेटा अनाज। अनाज मुख्य तत्व क्या है अनाज का? कार्बोज। अनाज में क्या पाया जाता है? कार्बोज। और इसका कार्य है शरीर को शक्ति प्रदान करना। अब हम पढ़ रहे हैं उपयुक्त भोजन। हम सब भोजन खाते हैं क्योंकि भोजन हमारे शरीर की मूल आवश्यकता है, किंतु हमें केवल उतना ही भोजन करना चाहिए करना चाहिए जिससे हमारा पेट भी भर जाए और हमारे शरीर की भोजन संबंधी सभी आवश्यकताएँ पूरी हो जाएँ। हमारे शरीर को प्रत्येक तत्व की किसी न किसी मात्रा में आवश्यकता होती है। इसके लिए ये अनिवार्य है कि हम अपने दिन भर के भोजन में प्रत्येक गुट में से कम से कम दो या तीन भोज्य पदार्थ अवश्य लें। इसका अर्थ यह नहीं कि वे दिन में कभी भी ले लिया जाए। इन मुख्य पदार्थों का सारे दिन के भोजन में, इन मुख्य पदार्थों को सारे दिन के भोजन में बराबर बराबर बांट लेना चाहिए, जिससे प्रत्येक समय का भोजन, जिससे प्रत्येक समय का भोजन शरीर उपयोगी सभी तत्वों को प्रदान कर सके। ऐसा भोजन जिसमें प्रत्येक गुट में से भोज्य पदार्थ प्रयोग पर्याप्त मात्रा में लिए गए हों, उपयुक्त भोजन कहलाता है। अब बेटा उपयुक्त भोजन किसे कहते हैं? जिसमें प्रत्येक गुट में से भोज्य पदार्थ उपयुक्त मात्रा में लिए गए हों, उपयुक्त भोजन कहलाता है। अब ये आपके इस लेसन के जहाँ तक हमने पढ़ा है वहाँ तक के प्रश्न उत्तर हैं। सभी बच्चे ध्यान से इसको कर लें। इसमें है हम भोजन क्यों खाते हैं, पहला प्रश्न है। फिर है भोजन के मुख्य तत्वों के नाम लिखिए। प्रत्येक तत्व की प्राप्ति के लिए तीन तीन अच्छे साधनों के नाम लिखिए। ये इनके आंसर दिए बेटे। फिर ये तत्व दिए हैं, तत्वों के साधन दिए हैं, तीन तीन साधन लिखे हैं। जैसे तत्व प्रोटीन, वसा, कार्बोज, विटामिन, खनिज लवण और जल हैं। फिर ये नीचे आपके रिक्त स्थान दिए गए हैं।
इधर आपके रिक्त स्थान और भोजन के चार गुट कौन से हैं, वो चारों गुटों के नाम जो अभी हमने बीच में पाठ में पढ़ा था, और फिर उपयुक्त भोजन से आप क्या समझते हैं और इसे हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं। ये अपना यहाँ पे home science chapter three part one पूरा होता है। जो पाठ का आगे का हिस्सा है वो पार्ट टू में आपको पढ़ाया जाएगा। Thank you.